नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं Drishyam 2 movie के बावनवें दिन के box office collection के बारे में। लेकिन उससे पहले Ajay Devgan के फैंस को मैं बधाई दे दूँ, क्योंकि Drishyam 2 ने हाफ सेंचुरी लगा ली है box office collection के मामले में। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए इस movie ने 50 दिन क्रॉस कर लिए हैं और एक तरीके से इस movie ने box office पे हाफ सेंचुरी मार दी है दोस्तों। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं Drishyam 2 के box office collection के बारे में। लेकिन उससे पहले आपने मेरा video नहीं लाइक कर रहा है तो please लाइक कर दीजिए। लाइक नहीं करते दोस्तों तो मज़ा नहीं आता। देखा जाए दोस्तों Ajay Devgan, Ajay Devgan, Ajay Devgan, जी हाँ दोस्तों, सन 2022 का अगर सबसे बड़ा नाम है तो कोई वो नाम है Ajay Devgan का, क्योंकि बॉलीवुड में Ajay Devgan ने जिस हिसाब से इस साल उनकी फिल्मों ने collection किया हो, चाहे आर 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 movie हो, चाहे गंगूबाई हो, फिर चाहे Drishyam 2 movie हो, बॉलीवुड में देखा जाए ये साल रहा Ajay Devgan के नाम। वहीं हम इनके अगर बावनवें दिन के box office collection के बारे में बताएं, बावनवें दिन यानी संडे के दिन इस movie ने कमाए हैं 70 से 80 लाख रुपए। और वहीं ये movie तिरपन दिन यानी कि सोमवार वाले दिन ये movie कमा रही है 50 से 60 लाख रुपए लगभग। जी हाँ दोस्तों, ये movie सोमवार वाले दिन 50 से 60 लाख रुपए लगभग कमा रही है। और देखा जाए इसका जो टोटल box office collection हो रहा है, ये movie ने देखा जाए 340 करोड़ के आंकड़े को छू लिया है। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए ये movie ने एक तरीके से वर्ल्ड वाइड collection जो है इसका टोटल 340 करोड़ के आंकड़े को क्रॉस कर गई है और इसका टोटल वर्ल्ड वाइड collection हो गया है 342 करोड़ रुपए। और वहीं अगर हम इसके box office collection के बारे में बात करें तो इसका box office collection भी 240 करोड़ के आंकड़े को छू चुका है दोस्तों। जी हाँ, और देखा जाए Drishyam 2 का जो मेरा आंकड़ा था वो ये था कि ये movie वर्ल्ड वाइड साढ़े तीन सौ करोड़ के आंकड़े को छू लेगी। आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या Drishyam 2 movie world wide साढ़े तीन सौ करोड़ के आंकड़े को छू पाएगी कि नहीं? कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम अगली video में, फिर हम आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।